Dear students, I hope you all will be fine. आज जो टॉपिक मैं डिस्कस करने जा रहा हूँ वो है posting from the journal to the ledger, यानी journal जो डे बुक है उससे ट्रांजैक्शंस को ledger अकाउंट में कैसे पोस्ट किया जाता है। सबसे पहले पोस्टिंग की डेफिनेशन देखते हैं कि पोस्टिंग है क्या। It is the transfer of information from the journal to appropriate accounts in the ledger. जो डे बुक है, journal है, उससे भी जितनी भी फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन है उसको अप्रोप्रिएट अकाउंट्स में केप्ट करना, ट्रांसफ़र करना, इसको पोस्टिंग कहते हैं। यानी जो journal में जो इन्फॉर्मेशन आपने रिकॉर्ड की है डेट वाइज, क्रोनोलॉजिकल वाइज, उसको प्रॉपर अकाउंट्स जो अप्रोप्रिएट अकाउंट्स है, उनके जो स्पेसिफिक अकाउंट्स हैं, वो इन्फॉर्मेशन journal से उन अकाउंट्स में ट्रांसफ़र करने को पोस्टिंग कहते हैं। Posting refers to transferring the information in a journal entry to the appropriate ledger account. वही जो हमने पहले डिस्कस किया कि uh, जो journal है, डे बुक है, उससे इंफॉर्मेशन को ट्रांसफ़र करना अप्रोप्रिएट ledger में, तो उसमें कुछ मज़ीद इंफॉर्मेशन भी हम एंटर करते हैं जिसको मैं आगे डिस्कस करता हूँ। ये उसका प्रोफॉर्मा है ledger अकाउंट का। ledger अकाउंट में सबसे पहले डेट मेंशन की जाती है। डेट से पहले मैं मेंशन करूँ कि जो लेफ़्ट साइड है वो डेबिट साइड है ledger अकाउंट का, और जो राइट साइड है वो क्रेडिट साइड है, ठीक है। और इसमें चाहे लेफ़्ट साइड हो या राइट साइड हो, दोनों में जो कॉलम्स है वो कॉमन है। सबसे पहले डेट, फिर पार्टिकुलर्स, फिर ये जो एल एफ लिखा हुआ है इसको ledger फोलियो कहते हैं, और उसके बाद अमाउंट। इसी तरह क्रेडिट साइड में भी सबसे पहले डेट है, फिर पार्टिकुलर्स, फिर ledger फोलियो और अमाउंट। अभी इसमें अब इसमें जो एल एफ लिखा है, एल एफ का मतलब है ledger फोलियो। ledger फोलियो क्यों यूज़ करते हैं? जब भी ledger अकाउंट ledger अकाउंट को अगर आसान अल्फाज में बयान किया जाए, वो एक बुक है, बुक ऑफ अकाउंट, जिसमें सेवरल अकाउंट्स होते हैं। तो कोई स्पेसिफिक अकाउंट को आपको पता होना चाहिए कि वो किस पेज पे है, तो उसके लिए रेफरेंसिंग दी जाती है, एक पार्टिकुलर पेज नंबर इसको असाइन किया जाता है। तो उसके लिए जो इनिशियल पेज होता है, वो इनिशियल पेज पे लिखा जाता है। फॉर एग्जांपल जो ledger अकाउंट है वो कैश का अकाउंट है, ठीक है, कैश का ledger अकाउंट है। तो कैश का ledger अकाउंट के सामने जो इनिशियल फर्स्ट पेज है ऑफ the ledger account, उसमें लिखा होता है कि page number five, five to ten. तो उससे फिर फ़ायदा ये होता है कि पता चलता है कि, कि कैश का अकाउंट जो है वो इस ledger अकाउंट में कहाँ से स्टार्ट हो रहा है, तो उस वो टाइम सेविंग है और जल्दी उसको आप एक्सेस कर सकते हो। देखिए टी अकाउंट में सबसे पहले ऊपर अकाउंट टाइटल लिखते हैं। अकाउंट टाइटल में जो नेचर ऑफ अकाउंट है, फॉर एग्जांपल कैश अकाउंट है, मशीनरी अकाउंट है, फर्नीचर अकाउंट है, ये सारे एसेट्स के अकाउंट हो गए। इसी तरह लाइबिलिटीज़ के अकाउंट्स हो सकते हैं, अकाउंट पेबल, लॉन्ग टर्म लोन या इंटरेस्ट पेबल, ये सारे अकाउंट टाइटल हो सकते हैं। एक्सपेंसेस भी हो सकते हैं, कुछ भी हो सकता है। जो हम मेन टाइप जो टोटल जितने भी अकाउंट्स हैं उनको हमने पहले क्लासीफाई किया था, एसेट्स, लाइबिलिटीज़, ऑनर्स इक्विटी और जो है owners sorry revenues and expenses. तो उनके जितने भी आइटम्स हैं, इन पांच मेन हेड्स के जितने भी सब आइटम्स हैं वो अकाउंट टाइटल हो सकते हैं। तो इस टी अकाउंट में या जो ledger अकाउंट है इसके दो साइड होते हैं, एक लेफ़्ट साइड और एक राइट साइड। जो लेफ़्ट साइड है वो डेबिट साइड होता है और जो राइट साइड है वो क्रेडिट साइड होता है। तो इसको फर्दर डिस्कस करते हैं ledger अकाउंट को। ledger अकाउंट का जो बैलेंस होता है, हर ledger अकाउंट का एक बैलेंस होता है। बैलेंस जो है वो क्या होता है, वो लेफ़्ट साइड और राइट साइड में जितने भी अमाउंट्स होती हैं, उन जितना भी उनका सम होता है, उन दोनों को आपस में जब सब्सट्रैक्ट किया जाए, उसका जो डिफरेंस निकाला जाए, उसको बैलेंस कहते हैं। यानी राइट साइड पे भी uh, कुछ ट्रांजैक्शंस है और लेफ़्ट साइड पे भी कुछ ट्रांजैक्शंस है, तो उन दोनों को जब आपस में माइनस करेंगे या उनका कोई डिफरेंस निकालेंगे, वो डिफरेंस जो होगा वो उसका बैलेंस होगा उसी ledger अकाउंट का। तो इसमें देखा जाए एसेट्स, एसेट्स के हमेशा जो है वो लेफ़्ट साइड बैलेंसेस होते हैं, लेफ़्ट साइड बैलेंसेस होते हैं एसेट्स के, और वो इंक्रीज़ जब कोई कोई ट्रांजैक्शंस होती है या एंट्रीज होती है तो उससे लेफ़्ट साइड जो है वो क्या होता है, वो इंक्रीज़ होता है। फॉर एग्जांपल एंटिटी ने एसेट परचेज़ किया, कोई फर्नीचर का, का एग्जांपल आप सपोज कर लें, फर्नीचर परचेज़ किया फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स का, तो वो फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स का जो फर्नीचर है वो फर्नीचर अकाउंट के लेफ़्ट साइड पे उसकी ट्रांजैक्शन होगी और डेट साथ मेंशन होगी और अमाउंट फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स भी उसके साथ लिखी जाएगी। ठीक है, तो ये लेफ़्ट साइड की ट्रांजैक्शन से क्या हुआ, ये ओवरऑल जो एसेट है वो इंक्रीज़ हो गया। ठीक है, और इसी तरह जो राइट साइड के एंट्रीज होंगे उससे क्या होगा, उससे एसेट्स डिक्रीज़ होंगे। फॉर एग्जांपल एंटिटी ने एसेट्स को डिस्पोज ऑफ कर दिया, सेल कर दिया, तो उससे क्या होगा, वो क्रेडिट्स जो राइट साइड है, राइट साइड पे एंट्रीज होंगी, राइट साइड पे एंट्रीज होने की वजह से ओवरऑल जो एसेट है वो डिक्रीज़ होगा। तो जो बैलेंसेस है, बैलेंसेस जो है वो हमने दोबारा इसको रिपीट करते हैं कि जो राइट साइड और लेफ़्ट साइड की जो अमाउंट्स है, ट्रांजैक्शन है, एंट्रीज है, उनके दरमियान जो डिफरेंस है उसको बैलेंस कहा जाता है। और वो balance in case of asset, वो जब लेफ़्ट साइड पे ट्रांजैक्शंस होंगी तो वो इंक्रीज़ होगा और बैलेंस डिक्रीज़ होगा जब राइट साइड पे एंट्रीज होंगी।
इसी तरह लाइबिलिटीज़ एंड ऑनर्स इक्विटी के हमेशा जो है वो राइट साइड बैलेंसेस होते हैं। राइट साइड बैलेंसेस जब भी फॉर एग्जांपल लाइबिलिटी इंक्रीज़ होती है तो वो क्रेडिट होती है, तो क्रेडिट साइड कौन सा साइड है, राइट साइड है। राइट साइड में उसकी एंट्री रिकॉर्ड की जाएगी, पोस्ट की जाएगी ledger में। तो राइट साइड में जब बैलेंस ज़्यादा एंट्री ज़्यादा होंगी और लेफ़्ट साइड पे कम, तो एट द एंड जो बैलेंस आएगा वो बैलेंस हमेशा जो है उसका क्रेडिट बैलेंस आएगा और वो शो होगा लेफ़्ट साइड पे। ऑनर्स इक्विटी का भी यही केस है। अभी देखिए ये एक हम आपको दिखाते हैं journal. Journal में जब ये गार्ज ने कैश इन्वेस्ट किया अपने बिजनेस में एज अ कैपिटल, तो कैश उससे डेबिट हुआ और कैपिटल क्रेडिट हुआ। कैश एक एसेट है, वो इंक्रीज़ हुआ, वो डेबिट हो गया, और ऑनर्स इक्विटी जो है वो गार्ज की वो इंक्रीज़ हुई, इंक्रीज़ होने से वो क्रेडिट हो जाती है। तो ये उसकी एक journal में या डे बुक में उसकी ट्रांजैक्शन इस तरह रिकॉर्ड होगी। अब बात आती है पोस्टिंग की कि ledger में इसको कैसे पोस्ट करेंगे, वो हम नेक्स्ट स्लाइड में डिस्कस करते हैं। देखें यहाँ पे दो अकाउंट्स अफेक्ट हो रहे हैं। जो हमने पहले पढ़ा था कि डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट के हर ट्रांजैक्शन से एटलीस्ट दो अकाउंट ज़रूर अफेक्ट होंगे। तो यहाँ पे जो दो अफेक्ट्स दो अकाउंट्स अफेक्ट हो रहे हैं, एक फर्स्ट जो है वो कैश अकाउंट है और सेकंड हमारे पास जो है वो आ, वो अकाउंट है, कैपिटल अकाउंट है। तो कैश अकाउंट इस तरह बनेगा कि कैश अकाउंट देखे कैश डेबिट हो रहा है, ठीक है। हमने ये journal में देखा कि कैश जो है वो डेबिट हो रहा है थर्टी थाउजेंड रुपीज़ से। तो इसका ये होगा कि कैश अकाउंट बनाएंगे और उसी डेबिट साइड पे थर्टी थाउजेंड की अमाउंट लिखेंगे, अमाउंट के कॉलम में डेट डालेंगे अप्रैल टू। और ये क्रेडिट डेबिट किस वजह से हो रहा है, देखिए हमारे ट्रांजैक्शन में देखिए कैश डेबिट हो रहा है किस वजह से, गार्ज कैपिटल की वजह से। तो हम क्या लिखेंगे, टू गार्ज कैपिटल, यानी कैश जो है कैश अकाउंट डेबिट हुआ किसकी वजह से हुआ, गार्ज कैपिटल अकाउंट की वजह से। तो जो जिस अकाउंट की वजह से वो अफेक्ट होगा वो हम इसमें लिखेंगे। इसी तरह देखा जाए तो जो कैपिटल अकाउंट है, कैपिटल अकाउंट भी इसी तरह मेंटेन होगा, गार्ज कैपिटल का डेबिट साइड होगा, क्रेडिट साइड होगा। तो उसमें जो अमाउंट हम मेंशन करेंगे अमाउंट सेम यही थर्टी थाउजेंड होगी और डेट भी अप्रैल टू। और इसके अलावा जो पार्टिकुलर्स, ये जो अमाउंट और डेट लिखेंगे ये क्रेडिट साइड पे लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे जो हमारे पास जो journal है, journal entry है, वो गार्ज कैपिटल क्या हो रही है, क्रेडिट क्रेडिट हो रही है। तो क्रेडिट होने से क्या होगा, क्रेडिट साइड पे इसको पोस्ट करेंगे। क्रेडिट साइड में हम अमाउंट को भी क्रेडिट साइड पे लिखेंगे, क्रेडिट साइड के कॉलम में, और डेट को भी क्रेडिट साइड के कॉलम में लिखेंगे।
अच्छा, ये जो गार्ज का कैपिटल अकाउंट है, ये जो क्रेडिट हो रहा है, ये किसकी वजह से हो रहा है? ये कैश अकाउंट की वजह से क्रेडिट हो रहा है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम पार्टिकुलर्स में लिखेंगे टू कैश अकाउंट, यानी ये जो journal entry थी इसमें दो अकाउंट्स अफेक्ट हो रहे थे, कैश अकाउंट और गार्ज कैपिटल अकाउंट। तो कैश अकाउंट हमने एक मेंटेन किया ledger का और दूसरे ledger अकाउंट में हमने गार्ज कैपिटल अकाउंट मेंटेन किया। कैश अकाउंट में हमने कैश अकाउंट को डेबिट किया किसकी वजह से? गार्ज कैपिटल अकाउंट की वजह से। इसी तरह गार्ज कैपिटल अकाउंट जो ledger अकाउंट बनेगा वो क्रेडिट होगा किसकी वजह से? वो होगा कैश अकाउंट की वजह से। तो एज अ रिज़ल्ट जो है, जो हमने पढ़ा था कि हर ट्रांजैक्शन का जो है, हर ट्रांजैक्शन जो है वो एटलीस्ट टू अकाउंट्स को, ledger अकाउंट को अफेक्ट करेगा, उसी प्रिंसिपल को जो है हमने यहाँ पे इम्प्लीमेंट किया। तो स्टूडेंट्स एक और एग्जांपल देखते हैं, वो है प्रीपेड इंश्योरेंस और कैश। प्रीपेड इंश्योरेंस डेबिट हुआ और कैश क्रेडिट हुआ। इसका मतलब ये है कि एंटिटी ने कैश पे किया और वो इंश्योरेंस जो उन्होंने करंट पीरियड का नहीं है, इंश्योरेंस एक्सपेंस करंट पीरियड का नहीं है बल्कि फ्यूचर पीरियड का है, तो वो फ्यूचर पीरियड का एक्सपेंस उन्होंने एडवांस में पे किया। जब एडवांस में पे किया जाता है तो उससे हम एक्सपेंस को डेबिट नहीं करते बल्कि उसको एज एसेट ट्रीट करते हैं। तो ये प्रीपेड इंश्योरेंस डेबिट होने से एसेट क्रिएट हुआ और उसके अगेंस्ट जो पेमेंट हमने की है कैश में, कैश एक एसेट है वो डिक्रीज़ हुआ, तो वो डिक्रीज़ होने से क्रेडिट हुआ। तो ये एक journal entry थी। अब इसको हम पोस्ट करेंगे तो हम सबसे पहले हमारे पास ये है कि हमारे पास दो इसमें अकाउंट्स अफेक्ट हो रहे हैं, एक कैश अकाउंट है और एक प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट्स, ठीक है, दोनों एसेट्स अकाउंट हैं। तो सबसे पहले सबसे पहले हम देखेंगे कि जो प्रीपेड इंश्योरेंस का अकाउंट है उसको मेंटेन करेंगे। प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट डेबिट हो रहा है किसकी वजह से? कैश की वजह से। तो प्रीपेड इंश्योरेंस का जो डेबिट साइड, ledger अकाउंट का जो डेबिट साइड है उसमें हम लिखेंगे टू कैश, यानी प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट डेबिट हुआ किसकी वजह से? कैश की वजह से। इसी तरह सेम एज इट इज़ हम आगे देखेंगे कि हमारे पास जो कैश अकाउंट है, कैश अकाउंट को भी इसी तरह करेंगे कि कैश अकाउंट हमारे पास क्रेडिट हो रहा है, क्रेडिट साइड में हम इसकी एंट्री करेंगे और क्रेडिट किसकी वजह से हो रहा है? टू प्रीपेड इंश्योरेंस की वजह से। तो डियर स्टूडेंट्स, ये था हमारा आज का टॉपिक जिसमें हमने ये डिस्कस किया कि ओवरऑल जो अकाउंटिंग साइकिल में ट्रांजैक्शन आइडेंटिफाई करने के बाद उसको रिकॉर्ड किया जाता है journal में, और journal में रिकॉर्ड करने के बाद वही फाइनेंशियल इन्फॉर्मेशन को डे सॉरी ledger अकाउंट में पोस्ट किया जाता है। तो वो पोस्टिंग हमने आपको एक्सप्लेन की कि उसका प्रैक्टिकल प्रोसीजर क्या है। तो स्टूडेंट्स काइंडली इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.